हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम अंकिर सुकला है आज की इस वीडियो में हम सेखेंगे कि कैसे अपनी ड्राइफ को रिक्स्टिक्ट कर सकते हैं उनको कैसे लॉक कर सकते हैं बीना किसी थर्ट पर्टे सॉट्टियर को यूज किये हुए तो देखिए ड्राइफ अभी हम ओपन कर पा रहे हैं तो इसको हम पैसे रिस्टिक्ट कर सकते हैं यह सेखते हैं तो सबसे पहले हमको अपना विंडो प्लस आर से अपना रन विंडो ओपन करना है और यहां पर टाइप करना ह इससे हमारा ग्रूप पॉलिसी एडिटर हमारा ओपन हो जाएगा तो ग्रूप पॉलिसी एडिटर ओपन होते ही यह कुछी स्टैप से देखेगा देन हमको क्लिक करना है यहां पर आड्मिस्ट्रेटिव टेंप्लिट्स पै तेन यहांना हमको Windows कमपोनेंट्स को एक्सप्ड करेंगे और यहां पर आपको option मिलेगा file explorer का file explorer का यह windows 10 की registry है इसले इसमें option आपको मिलेगा file explorer का अगर आपका windows 7 installed है तो आप में यहां पर option मिलेगा windows explorer का then आपको यहां पर एक settings search करनी है prevent आपके देखिए यहां पर show करेगा यह search करते हैं आप प्रेस करेंगे तो आपको मिलेगा यह देखिए prevent access to drive my computer यह settings आपको दिख रहे हैं prevent access to drive my computer इस पर right click करना है और edit button पर क्लिक करेंगे और यहां पर enable कर देंगे इसके enable करते ही दिखिए आपे options आपके highlighted हो जाएंगे और गहरे रिस्टिक्ट all drives अगर आप सभी driving को रिस्टिक्र करना चाहते है तो all drives्रेंट दीजे यैं तो particular किसी drive को अगर आप रिस्टिक्ट करना चाहते हैं तो आप डे सकते हैं दिखिए de surround डि द्राइब, c जिस भी ड्राइब को रिक्स्टिक्ट कर चाहते हैं आप पापनी c drive को रिक्टिक्क्त कर सकते हैं कि कोई अपनी आपकी c drive के फाइल को डिलीट ना कर पाए या कुछ ना कर पाए इसके लिए आप कर सकते हैं तो आप कर दीजिए D drive को हम इसमें करते हैं और apply करके ok करते हैं और इसका effect देखते हैं minimize कर देते हैं और देखिए इससे पहले हमारी open हो रही थी अब देखिए यहां पर एक message dispel हो रहा है this operation has been cancelled due to restriction in effect on this computer please contact your system administrator तो इस तरीके से आप अपनी drives को lock कर सकते हैं आप यहां से भी देखिए आप open करने की कोसिज करते हैं तभी open नहीं होपाइगा आपके सामने आप click करेंगे वहीं पर error message आएगा किसी पर भी आप इधर click करेंगे तो message error message generate करेगा इस तरीके से आपनी किसी भी drives को restrict कर सकते हैं तो प्लीज आप हमारी वीडियो को like करें और subscribe करें हमारे चैनल को हमारे latest वीडियो की updates लेने के लिए प्लीज थैंक यू फर वाचिंग